हाय फ्रेंड्स, किए गए वादे के मुताबिक मैं ये वीडियो लेके आ गया हूँ। दोस्तों, ये LED TV thirty two inch की है, इसमें चाइना का मदरबोर्ड इंस्टॉल किया गया था। एक टेक्नीशियन हमारे पास लेके आए थे। इसमें दोस्तों यहाँ पे कॉर्नर पे एजिंग मोड लिख के आ गया है। इन्होंने क्या किया था, सर्विस मेनू खोला हुआ था और उसमें कोई ऑप्शन को छेड़खानी कर दिया था। तो एजिंग मोड अगर लिख के आता है दोस्तों, इसको कैसे दूर करेंगे, यहाँ पे एलईडी में आपको दिखा दे रहा हूँ। एलईडी ब्लिंक करेगी, इसकी पहचान नहीं है। और स्क्रीन का कलर भी बदलता रहेगा, रेड ग्रीन ब्लू ऐसे कलर बदलता रहेगा और एलईडी इसकी ब्लिंक करती रहेगी और इसका रिमोट भी काम नहीं करेगा। मैं आपको रिमोट भी दिखा देता हूँ, प्रेस करके रिमोट भी काम नहीं करेगा। तो दोस्तों इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो आपको इसे कैसे ठीक करना है इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले आपको रिमोट में दिखा देता हूँ। रिमोट का कोई भी की प्रेस करते हैं लेकिन टीवी में कोई हरकत नहीं होती है और एजिंग मोड लिख के आता है और एलईडी इसकी ब्लिंकिंग होती रहती है। तो दोस्तों मैं आपको गुजारिश करूंगा, अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे द्वारा बनाई जाने वाली नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो आ, मैं आपको यहाँ पे जैसा कि बता रहा था, रिमोट वर्क नहीं करता है। अब इसको हमें ठीक करना है, कैसे ठीक करना है इसके लिए हमें घबराना नहीं है दोस्तों। यहाँ पे एक टाइम लिख के आता है लेफ़्ट साइड पे और राइट साइड पे यहाँ टाइमर भी चलता रहता है और यही इसकी पहचान है, एजिंग मोड लिख के आता है। दोस्तों ये डिस्प्ले इसका थोड़ा सा टूटा हुआ है, लेकिन मैं आपको ये फॉल्ट सही करके दिखाता हूँ। अगर आपसे भी कोई गलती हो गई, कोई मिस्टेक हो गई है तो आप कैसे ठीक करेंगे, रिमोट तो आपका काम नहीं करेगा और इसको कैसे ठीक करेंगे इसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों टीवी को आप डिस्कनेक्ट कर लें पावर से, उसके बाद दोबारा से पावर को लगाएं। उसके बाद जो हमारा ये कीपैड है दोस्तों, कीपैड की बटन को हम फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे पावर स्टैंड बाई मोड को रिलीज़ करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे हमने कीपैड को प्रेस करके रखा हुआ है इसकी बटन और टीवी ऑन हो रही है यहाँ पे। तो दोस्तों ये स्मार्ट टीवी है, wisdom share thirty two inch का बोर्ड लगा हुआ है। तो जैसे ही टीवी ऑन होगी दोस्तों, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं क्या करना है इसमें। इसमें आप कोई भी की प्रेस करेंगे जैसे ही ऑन होगी उसके बाद, तो मैं यहाँ पे इनपुट वाली बटन प्रेस करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे जैसे हमने एक की को प्रेस करा है तो यहाँ पे अच्छी तरीके से ये शो हो गया, वॉल्यूम भी काम कर रहा है और सारे की कीपैड हमारे काम कर रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद हम दोस्तों रिमोट भी चला के देख लेते हैं। तो रिमोट भी हमारा यहाँ पे वॉल्यूम घटा बढ़ा के दिखा देता हूँ, काम कर रहा है, अच्छी तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों घबराना नहीं है बिल्कुल, आपको कुछ इस तरीके से पावर ऑफ करना है और उसके बाद दोस्तों फाइव सेकंड तक कीबोर्ड को प्रेस करके रखना है, ये आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो इसको एक लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मैं आपसे गुजारिश करूंगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि वीडियो में क्या प्रॉब्लम्स है या आप क्या जानना चाहते हैं, हम उस पर नई नई वीडियो लाते रहेंगे।